यूपी का मौसम मई महीने में बार बार करवट बदल रहा है। आज यानी शुक्रवार को भी वेस्ट यूपी में धूल भरी आंधी के साथ बारिश हो सकती है, जहां बीते दिन प्रदेश के नौ जिलों में बारिश हुई। इससे मेरठ में 12.5 और बागपत में 12 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड दर्ज की गई। लखनऊ और कानपुर में आंधी चली। मौसम विभाग ने मध्य यूपी और ईस्ट यूपी में अगले तीन दिन तक हीट वेव चलने का अनुमान जताया है। वहीं वाराणसी में सुबह से धूप खिली हुई है। यहां का तापमान 42 डिग्री सेल्सियस को पार कर गया है। जल्द ही 45 डिग्री तक भी पहुंच सकता है। यही वजह है कि शहरवासी सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक घर पर ही रहेंगे। उत्तर प्रदेश के जनपद बुलंदशहर में एल एंड टी के सहयोग से क्यूब हाईवे द्वारा गाजियाबाद अलीगढ़ नेशनल एक्सप्रेसवे को सिक्स लेन बनाने का कार्य चल रहा है। क्यूब हाईवे द्वारा 100 घंटे में 100 किलोमीटर रोड बनाने का विश्व रिकॉर्ड दर्ज किया गया। अभी तक विश्व रिकॉर्ड 75 घंटे में 75 किलोमीटर बनाने का था। वहीं विश्व रिकॉर्ड बनाने के उपलक्ष्य में कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़ेंगे। साथ ही नेशनल हाईवे 91 को बनाने के लिए लगभग अस्सी हजार मजदूर लगे थे। तो वहीं जानकारी के लिए बता दें कि 200 से अधिक रोड रोलर का इस्तेमाल किया गया है। नेशनल हाईवे पर 91 की सौंदर्यीकरण का भी बेहद खासा ख्याल रखा गया है। प्रॉपर लाइटिंग और रोड किनारे खूबसूरत डिवाइडर बनाया गया है, जबकि नेशनल हाईवे के बीच डिवाइडर में हरियाली और पेड़ भी लगे हुए हैं। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन होगा। 26 मई से 3 जून के बीच बीएचयू में होने वाले इस आयोजन को लेकर तैयारियां जारी है, जहां खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के तहत यहां दो गेम खेले जाएंगे। इसमें करीब 350 खिलाड़ी शामिल होंगे। वाराणसी में आयोजित इस कार्यक्रम के अंतिम दिन यानी 3 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खिलाड़ियों का जोश हाई करेंगे। वर्चुअल माध्यम से पीएम इनसे जुड़कर खिलाड़ियों को संबोधित कर सकते हैं। वहीं जानकारी के लिए बता दें कि इस कार्यक्रम में पीएम करीब 60 मिनट तक जुड़कर खिलाड़ियों का उत्साहवर्धन करेंगे। बीएचयू के एम्फी थिएटर मैदान में ये आयोजन होगा। इस कार्यक्रम में खेल मंत्री अनुराग ठाकुर भी शामिल होंगे। संभावना है कि यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ भी आ सकते हैं। इस आयोजन में खिलाड़ियों के साथ करीब 5000 लोगों को पीएम संबोधित करेंगे। अयोध्या में बन रहे राम मंदिर के ग्राउंड फ्लोर की छत पर करीब 50 प्रतिशत काम पूरा हो गया है। राम मंदिर ट्रस्ट का लक्ष्य जून तक छत निर्माण के काम को पूरा करने का है। इस बीच मंदिर के खंभों सहित अन्य स्थानों पर लगाए जाने के लिए शास्त्रों में वर्णन किए गए प्रसंगों पर आधारित मूर्तियों का निर्माण तेजी से किया जा रहा है। वहीं श्री राम जन्मभूमि तीर्थ स्थल के सदस्य के अनुसार राम मंदिर के ग्राउंड फ्लोर की छत का काम पूरा होने के बाद अब गुहा मंडप की छत बनाने की तैयारी हो रही है। उन्होंने कहा कि अभी तो काम की गति है, उसके अनुसार ग्राउंड फ्लोर की छत का काम जून में पूरा होने के आसार हैं। उन्होंने बताया कि मंदिर के प्रवेश द्वार के पास हाथी की प्रतिमाएं स्थापित की जाएंगी।
ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का रंग अभी शहर के ऊपर से उतरा ही नहीं था कि अब एक बार फिर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के लिए शहर को फिर से सजाया जाएगा। पूरा शहर इसके रंग में रंगा नजर आएगा, जहां उत्तर प्रदेश के खेल और युवा कल्याण राज्य मंत्री ने समीक्षा बैठक में यह फैसला लिया है। साथ ही आगामी 25 मई से शुरू हो रहे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की समीक्षा करते हुए गिरीश चंद्र यादव ने कहा कि प्रदेश में जहां-जहां प्रतियोगिताएं होंगी वहां-वहां स्वास्थ्य सुविधाएं चाक चौबंद होंगी। खिलाड़ियों के लिए आने जाने का बेहतर प्रबंध होगा। गर्मी को देखते हुए पेयजल की अधिक से अधिक व्यवस्था की जाएगी। उन्होंने कहा कि प्रतियोगिता में हिस्सा लेने आ रहे महिला और पुरुष खिलाड़ियों की सुरक्षा व्यवस्था का खासा ख्याल रखा जाएगा। खिलाड़ियों को पौष्टिक भोजन भी उपलब्ध कराया जाएगा। झांसी नगर निगम में रहने वाले लोगों से हाउस टैक्स कलेक्शन का काम पूरे जोर शोर से चल रहा है। आम लोगों से अगर हाउस टैक्स जमा करने में एक दिन भी देरी हो जाती है तो नगर निगम द्वारा उन्हें नोटिस जारी कर दिया जाता है। लेकिन वहीं कई ऐसे सरकारी विभाग और संस्थान हैं जिन्होंने कई सालों से हाउस टैक्स जमा नहीं किए और कई नोटिस के बावजूद जमा करने की तरफ कदम भी नहीं बढ़ा रहे हैं। वहीं जानकारी के लिए बता दें कि जिन सरकारी संस्थानों पर गृह कर बकाया है उनमें सबसे बड़ा नाम बुंदेलखंड विश्वविद्यालय का है। बुंदेलखंड विश्वविद्यालय पर लगभग 18 करोड़ रुपए का गृह कर बकाया है। इसमें से विश्वविद्यालय द्वारा 1 करोड़ रुपए का कर दे दिया गया है, जबकि दूसरे नंबर पे बी I E T college है, इस पर लगभग 4.5 करोड़ रुपए का हाउस टैक्स बकाया है। तीसरे नंबर पर वह विभाग है जो खुद आम लोगों से टैक्स वसूलता है। इस विभाग का नाम है इनकम टैक्स विभाग, जिस पर लगभग 10 लाख रुपए का गृह कर बकाया है। नगर निगम के अधिकारी ने बताया कि इनकम टैक्स विभाग द्वारा लगातार टैक्स देने में आनाकानी की जा रही है। उत्तर प्रदेश के औरैया जिले में कोतवाली इलाके के मोहल्ला गुमटी मोहाल में एक मकान की खुदाई के दौरान एक ईंट और कुछ सिक्के मिलने से चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है। मजदूरों के शोर शराबा करने पर मामला सोशल मीडिया पर वायरल होने लगा। यह देख मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की। इसके बाद गृहस्वामी ने खुदाई में निकले सिक्के को कोतवाली में जमा करा दिया। हालांकि चर्चा यह भी है कि एक मजदूर सोने की ईंट लेकर फरार हो गया है। सीसीटीवी फुटेज में यह तसले में मिट्टी लेकर जाता दिख रहा है। कहा जा रहा है कि मिट्टी के अंदर उसने ईंट छिपाई थी। ऐसा कहा जा रहा है कि 7 मई को खुदाई के दौरान कुछ बेशकीमती खजाने जैसा निकला, जिसके बाद मकान मालिक ने इसकी जानकारी पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों को देना मुनासिब नहीं समझा। स्थानीय स्तर पर लोगों के जरिए यह बात चर्चा के केंद्र में आई। इटावा सफारी पार्क में भीषण गर्मी का व्यापक असर देखने को मिल रहा है। पर्यटकों की संख्या में खासा गिरावट देखी जा रही है, जिसकी मुख्य वजह तापमान बताया जा रहा है। पहले के मुकाबले पर्यटकों की संख्या आधी हो गई है। लगातार तापमान बढ़ रहा है। हालांकि सामान्य दिनों में बड़ी तादाद में पर्यटक इटावा सफारी पार्क में आते हैं, लेकिन गर्मी के चलते सफारी पार्क से पर्यटकों ने दूरी बना ली है। वहीं विश्व प्रख्यात इटावा सफारी पार्क इस समय पर्यटकों की कमी से जूझ रहा है। जिले का वर्तमान समय में 42 से 45 डिग्री का तापमान है, जिस कारण पर्यटक भी अब सफारी पार्क तक आने में कतरा रहे हैं।
ऐसी भीषण गर्मी में सफारी पार्क में पर्यटकों की कमी के चलते यहाँ काफ़ी सन्नाटा दिखाई दे रहा है। सर्दी और बरसात की अपेक्षा गर्मियों में सैलानियों के आवागमन में गिरावट देखने को मिल रही है। मथुरा की सांसद हेमा मालिनी ने शुक्रवार को प्राथमिक विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों को पठन सामग्री के अलावा स्कूल बैग वितरित किए। कार्यक्रम में सांसद ने बेटियों को पढ़ने के लिए प्रेरित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि बच्चों के बीच आकर उन्हें बचपन का एहसास हो गया। वहीं मथुरा के गोपालगढ़ स्थित उच्चतर प्राथमिक विद्यालय पर शुक्रवार को एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। प्रोमिसिंग इंडियन सोसाइटी के द्वारा ओएनजीसी के सहयोग से आयोजित कार्यक्रम में स्कूली बच्चों को कॉपी, पेंसिल, लंच बॉक्स और बैग वितरित किए गए। साथ ही कार्यक्रम में स्कूल बैग मिलने से छात्रों के चेहरे पर मुस्कान छा गई। इस दौरान सांसद हेमा मालिनी ने बच्चों को राधे राधे कहकर संबोधित किया। संबोधन के दौरान हेमा मालिनी ने कहा कि क्या वह प्रधानमंत्री का नाम जानते हैं? इस पर छात्रों ने नरेंद्र मोदी का नाम लिया। मेरठ के लिसाड़ी गेट थाना क्षेत्र स्थित लखीपुरा में अज्ञात चोरों ने मकान का ताला तोड़कर लाखों रुपए की चोरी कर ली। मकान मालिक अपनी बीमार भाभी को डॉक्टर के पास लेकर गया था। इसके लिए मकान पर ताला लगाया गया था। दिन दहाड़े ही चोरों ने लूट की घटना को अंजाम दिया। वहीं जानकारी के लिए बता दें कि मामला लिसाड़ी गेट थाना क्षेत्र के स्थित लखीपुरा गली नंबर 24 का है। यहाँ के रहने वाले आसिफ अपने मकान के ताले लगाकर अपनी बीमार भाभी को लेकर खतौली स्थित डॉक्टर को दिखाने गए थे। शुक्रवार दोपहर आसिफ के पड़ोसियों ने आसिफ को फोन कर जानकारी दी कि उसके मकान के ताले टूटे हुए हैं। साथ ही सूचना पाकर मौके पर पहुँची पुलिस ने पीड़ित से जानकारी लेने के बाद अज्ञात चोरों की तलाश शुरू कर दी है।